Hi friends, मैं हूं Aakash और आप देख रहे हो Learnex, जहां आप सीखते हो english through Hindi. Welcome to one more English lesson. दोस्तों, आज के इस लेसन में हम सीखेंगे pronunciation of ed endings. Ed endings क्या होता है? जब भी किसी पास्ट टेंस का वर्ब हमें बनाना है तो हम जनरली क्या करते हैं, उसके आगे ईडी लगा देते हैं। मतलब बेस फॉर्म का वर्ब के आगे ईडी लगा दो तो हो गया पास्ट टेंस वर्ब, जैसे वॉक्ड, टॉक्ड। पर ऐसे वर्ब्स की pronunciation में अक्सर गलती होती है, मतलब उसे ऐड करके ही हम प्रोनाउंस करते हैं, जो कि गलत है। पास्ट टेंस के वर्ब्स तीन अलग-अलग प्रोनाउंसिएशंस लेते हैं और आज हम यही सीखेंगे। तो चलिए करते हैं लेसन की शुरुआत, pronunciation ऑफ ed endings. तो यहाँ पे कुछ वर्ब्स हैं और यहाँ पर कुछ वर्ब्स हैं। अगर आप नोट करो तो इन वर्ड्स की एंड में टी लगा हुआ है, जैसे एक्सेप्ट, अप्रिशिएट। अभी आप कहोगे अप्रिशिएट के एंड में तो ई है, पर इसकी जो साउंड है ना वो टी पर आके खत्म हो जाती है। आप ई प्रोनाउंस ही नहीं कर रहे हो, अप्रिशिएट ट पे खत्म होता है। Similarly cheat, connect, excite, excite similar to appreciate, E pronounce नहीं होता है, एक्साइट। और इस तरफ जो वर्ब्स है ये डी में एंड होते हैं, अवॉइड, डिसाइड, यहां पर भी ई प्रोनाउंस नहीं होता है, decide, end, expand, guard. Clear? तो यहां पर जो वर्ड्स है ये टी में एंड हो रहे हैं और यहां पर जो वर्ब्स है ये वर्ड्स है वो डी में एंड हो रहे हैं वर्ब्स। अभी हम क्या करेंगे, इन सबके आगे ईडी लगाएंगे ताकि ये वर्ब्स हो जाए पास्ट टेंस वर्ब्स, राइट? कैसे प्रोनाउंस करेंगे इसे? एक्सेप्टेड या फिर, एंडेड uh, या फिर गार्डेड, ऐसे प्रोनाउंस करेंगे? वो गलत pronunciation है। जब भी कभी बेस फॉर्म ऑफ वर्ब्स के एंड में टी लगा हो या डी लगा हो, उसकी pronunciation होती है इड। क्या कहेंगे? इड, इड। जैसे एक्सेप्टेड, एक्सेप्टेड, डिफरेंस देखिए, accepted, accepted, I accepted his offer. Appreciated, appreciated, he appreciated my speech. Cheated, he cheated on her.
Connected, we are well connected to the internet. Connected and not connected. Excited, I'm excited to go on a trip to Singapore. Excited. Avoided, we avoided the highway because there was a lot of traffic jam. Avoided and not avoided. Decided, we have decided to buy that flat or that apartment. Decided. Ended, their relationship ended on a good note. Ended and not ended. Expanded, he has expanded his business very fast. Expanded. Guarded, our borders are guarded 24/7 by our soldiers. Guarded. Clear? तो जब base form of the verb T में या डी में एंड होता है तब उसकी pronunciation होती है id and not ed. Clear? चलिए बढ़ते आगे। यहां पर कुछ वर्ब्स है जो के में एंड होते हैं, जैसे ask, check, brush, cash, crash, S H में एंड होते हैं। अनाउंस और चेस, अनाउंस और आप कहोगे कि ई में एंड हो रहा है, पर एक्चुअली एंड हो रहा है सी में। साउंड जो है वो सी की आती है, announce. Similarly chase, C. Cross, progress, double S में एंड हो रहे हैं। मैच और रीच सी एच में एंड हो रहे हैं। फिक्स एंड रिलैक्स एक्स में एंड हो रहे हैं। और ये कुछ वर्ब्स है जो पी में एंड हो रहे हैं। हेल्प, स्निफ, डबल एफ में एंड हो रहा है, स्निफ मतलब सूंघना, और लाफ जी एच में एंड हो रहा है। तो जब वर्ब्स इन सारे वर्ड्स में एंड हो रहे हैं और अगर उनके आगे मैं ईडी लगा दूं तो हो गए सारे पास्ट टेंस के वर्ब्स। कैसे प्रोनाउंस करेंगे? आस्क्ड या अनाउंस्ड, ऐसे प्रोनाउंस करेंगे। ये भी गलत pronunciation है। जैसे कि मैंने बताया कि अगर base form of the verbs जो सर्कल किया हुआ है रेड में, अगर इन वर्ड्स में एंड हो रहे हैं तो इनकी pronunciation होगी एक soft T sound. Soft T मतलब अगर आप गले पे हाथ लगाओ, टी ट बोलो, तो आपको यहाँ पे कोई वाइब्रेशन फील नहीं होगा, ट, राइट। जैसे asked, I asked for the permission. मैं ये नहीं कहता हूँ I asked for the permission, I asked for the permission. I brushed my teeth in the morning, brushed. They announced the results, announced and not announced, announced. We crossed the highway to reach the lake, crossed. Matched, the table perfectly matched the wall color, matched and not matched. Fixed, I fixed the kitchen tap. Fixed का मतलब होता है कि कोई चीज को रिपेयर करना, उसके लिए भी हम फिक्स्ड यूज करते हैं word. Helped, they helped him carry the heavy boxes to his apartment. Helped and not helped.
Checked, we checked the report thoroughly, मतलब हमने बहुत अच्छे से रिपोर्ट को चेक किया। Checked. Crashed, my friend crashed his new bike. Chased, the police chased the thief. Chased and not chased. Progressed, he has progressed very fast in his business. Progressed and not progressed. Reached, they home, they reached home safely. They reached home safely. On this weekend, I just relaxed, relaxed. Sniffed, sniffed. The dog, the dog sniffed the bags at the airport. Laughed, we laughed at his joke, jokes continuously. Laughed. Clear? जब भी verbs, base form of verbs इन words में एंड होते हैं तो उसकी pronunciation होती है एंड में soft T and not ed. I hope this is clear. चलिए एक और pronunciation देखते हैं। यहाँ पे कुछ वर्ब्स है और यहाँ पर भी कुछ वर्ब्स है। जैसे रिवाइज एस में एंड हो रहा है, पॉज जी में एंड हो रहा है, जेड में एंड हो रहा है, पॉज ज का साउंड ले रहा है, रिवाइज भी एस का साउंड लेता है, ऑल्दो वो ई में एंड होता है, R E V I S E, but end में साउंड स है, रिवाइज। अराइव वी में, पुल एल में, डिसार्म एम में, टर्न एन में, एग्जामिन ई में एंड होता है, एग्जामिन ई में एंड होता है, रॉब बी में, अरेंज ज साउंड आता है, अरेंज, और बिलोंग जी में एंड होता है। तो ये वर्ब्स इन वर्ड्स में एंड हो रहे हैं और ये वर्ब्स इन वर्ब्स में एंड हो रहे हैं। और यहां पर कुछ और दो वर्ब्स है जैसे बोरो और अनॉय। अगर आप नोट करो तो base form of the verb है B O R R O W, जो एंड होता है एक वावल साउंड में, ओ साउंड, और यहां पर अनॉय ऑय साउंड में एंड होता है, जो दोनों ही वावल साउंड्स है। और इनके आगे जब मैं ईडी लगा दी हो गया, ईडी लगा के ये हो गए पास्ट टेंस के वर्ब्स। तो क्या होगी इनकी pronunciation? पॉज्ड या बोरोड, रॉब्ड, इनकी pronunciation होगी ड, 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 अड करके नहीं आएगा, ड। और ये वॉइस अगर आप अभी गले पे हाथ लगाओ ड, तो वाइब्रेशन आपको फील करेगी। जैसे revised, we revised the entire portion, revised. I paused the movie, I paused. They arrived late for the meeting. Pulled, my dog pulled me towards the door.
Disarmed, disarmed. The police disarmed the thief and locked him up. Disarmed का मतलब होता है निहत्ता कर देना, उसे निहत्ता कर दिया। Turned, we turned on the highway, we turned on the highway to reach the hotel. Examined, the doctor examined the patient. Examined the. Robbed, I was robbed yesterday, uh, while coming back home. Robbed. Arranged, his father arranged the money for his picnic, although he couldn't. Arranged. Belonged, belonged, this house belonged to us 3 years back. Belonged, right? It's the. तो हमने देखा तीन साउंड्स। सबसे पहला साउंड था इड साउंड, जब भी टी और डी में एंड होते वर्ड्स। सेकेंड साउंड हमने जो देखा था वो था एक टी साउंड, ट करके आता है, राइट? एंड लास्ट साउंड था ड साउंड। तो अब क्या करेंगे, हम एक छोटा सा गेम खेलेंगे। मैंने यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं और ये जितने भी रेड में लिखे हैं ना, ये सारे पास्ट टेंस के वर्ब्स हैं। आपको क्या करना है, इसकी जो एंड, एंड है, इसकी जो pronunciation है उसे पहचानना है और ये ब्लैंक्स में लिखना है। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो और हम साथ में मिलकर इसे सॉल्व करेंगे। तो are you ready? Come on. तो फर्स्ट है I appreciated your help. I appreciated your help. Appreciated. I wanted to come with you but I was busy. Not wanted, I wanted. I checked, checked and not checked. The flight status, it's late. I guessed the election results correctly. Guessed and not guessed. He was forced to vacate the house. उसके लैंडलॉर्ड ने उसे घर खाली करने पर मजबूर कर दिया। He was forced and not forced. He was rushed to the hospital. Rushed, rushed. They reached home safely. वो सही सलामत घर पहुंच गए। Reached. On the weekend, I just relaxed at home. मैंने सिर्फ आराम किया घर पर इस वीकेंड पर। Relaxed. He क्या आएगा? टी आएगा, इड आएगा या ड आएगा? He entered. He entered from the main gate. Entered. I was annoyed at his attitude. उसका जो स्वभाव था ना, एटीट्यूड था, उससे मुझे बहुत गुस्सा आया। चलिए पांच और सवाल देखते हैं। The service of the restaurant has improved. Improved. I borrowed A lakh from my parents to purchase a new bike. मैंने लाख रुपए लिया मेरे पेरेंट्स से एक बाइक खरीदने के लिए। He travelled all around the world. He has travelled all around the world. Travelled. The coach क्या आएगा? एनकरेज्ड, ड काफी प्रोमिनेंट है। The team after the defeat, coach ने टीम की हौसला अफजाई की हार के बाद। अच्छा, लास्ट आप बताइए, ही क्या आएगा? आप इसे कमेंट्स में लिख के मुझे बताइए कि लास्ट में क्या आएगा, ड आएगा, ट आएगा या इड आएगा, ये आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइए। तो दोस्तों ये था आज का लेसन जहां पर हमने सीखे ईडी एंडिंग्स, मतलब पास्ट टेंस के वर्ब्स की सही english pronunciation. मैं उम्मीद करता हूं कि आप पास्ट टेंस के वर्ब्स की pronunciation में आप बिल्कुल गलती नहीं करेंगे। मैं जल्द मिलूंगा आपको एक नए English lesson के साथ। तब तक keep learning English, keep practicing English and take care.